नमस्कार दोस्तों मैं हुआ शालनी और स्वागत है आपका मेरे चैनल मिर्जापुर किचन में तो मैंने यूट्यूब पे देखा एक बिस्किट है बहुत ही ट्रेंडिंग में है तो मैंने सोचा मैं भी इसका रिव्यू कर देती हूं तो यह बिस्किट है यह है पोटाटा ब कोशिश की तो भी मिर्जापुर में इसका डिलीवरी नहीं था तो फिर मैंने यह इलहाबाद जो कि प्रयाग राजे वहां पर मंगाया ऑनलाइन फिर मेरा भाइग गया और यह ले के आया तो मैं इसका रिव्यू कर रही हूं मैं भी इसको टेस्ट करके देखती है अच्छ मैं रिस्पॉंस मैंने सुना है कि बहुत अच्छा रिस्पॉंस इसका ब़ुट टेस्टी है बिस्किट तो मैं ऐसे खोलती हूं आपके सामने तो देख रहा हूं तो यह खोलने के बद कुछ ऐसा आरा और यह कुछ बढ़े बयवस्तिक तरीके सरख रहा है यह बड़े पतले पतले पीसेश है तो. खा के बताते हैं कैसा लगए हम तो इसे मैं खा के बताती हम और य tahun है यह दो है और यह अार्भ पतले पतले कम से कम जो जो नॉर्मल होता है जब इनको तीन रखो तो एक साथ तीन या चार बिस्की टक्कों सौरी दो बिस्की टक्कों तब जाके नॉर्मल जो बिस्की चाता है वैसी ही लगता है तो मतलब बहुत ज़्याद़ टेस्टी है और हम देखने में चार पाक बिस्कीट खा गये हां तो इसका जो टेस्ट है थोड़ा सा कट्टा थोड़ा सा मीछा मिक्स टेस्ट है तो आप इसको पूरी तरह बिस्कीट नहीं बोल सकते और पूली तरह आप इसको चिप्स भी बोल सकते आलू का है थोड़े से मसाले वाली फ्लेवर मुझे चिपस टाइप के लग रहे हैं और थोड़ा थोड़ा बिस्किट का खटा मीठा टेस्ट आ रहा है जैसे 50-50 होता है कुछ थोड़ा सा मीठा थोड़ा सनमकी पर यह टेस्ट बहुत घजब है मतलब जो पहले से प जिनों ने किया वह बिल्कुल मतलब इमानदारी से किया यह सच में बहुत टेस्टी है और अगर मेरे वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए ठीक है तो चलिए फिर मिलते हैं एक नेक्स रिव्यों के साथ बाइ-बाइ